सब्सक्राइब किजिए दोस्तों हमारे चेनल को नोटिपिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस किजिए गुद्मोनिंग स्टुडेंट माज्यान भारती ग्रूप वेज़ेट एदुकेशन में आपका ओर्लाइन क्लास के अंदर जो है सौगत है आज हम सोटल साइंस का जो है पहला ही चिप्टन है स्वणिम भारत प्रालम से लेकर बारा सोचे इस्वी तक इसको हम बढ़ेंगे इस्ट्री के अंदर तो इसमें स्वणिम भारत में आप देखी कि भारत का इतियास वसुदेव कुटमबकम के आदार पी राह है हमारी जो पेता और संस्कृति है वह भी आपको पता है सरोभवन तसुखियन सर्वेजंतु निरामया इसको आधार मानकर है ना समस्त विश्व में भारत की संस्कृति का जो है प्रसार किया गया है ठीके और भारत को पहले सोने की चिडिया भी ठाहा जाता ठीके ना और आगे देखो उत्कनान और पुरातात्विक अवसेशों के अधार्पल भारतिय संस्कृति का विश्व वापी सोरुप दिखाई देता है उत्कनान जानते उत्कनान मतलब खुदय के दोराम जो अवसेश मिले हैं जैसे तामबे के सोने के ठीके मृत्भाण जो भी है ना जो भी अवसेश मिले हैं उनसे यह निर्दाइदी तो होता है पुरात्वात्विक विवागत के माध्यम से कि उस समय का समाज की जो चबता किस प्रकार की किस प्रकार का लोगों का जीवन यापन था उनके कल्च्छर के साल था उसी के बारे में इसमें देखना है समुद्र पार भारतियों प्रदेशों को क्या कहा जाता था धीपांतर धीपांतर कहा जाता था ठीक है समुद्रपार आगी देखिए सक्ति साली जलियानों में यात्रा करके भारती ब्रमदेश, शाम, इंडोनेसिया, मलेसिया, ऑस्ट्रेलिया, गोर्नियों, फिलिपिन्स, जापान, वो पोरिया तक महुँची और वहाँ अपना राजनितिक और सांस्कितिक सामराजी इस्ताफित किया किनों ने, भारतियों ने, आगे देखो, प्राचीन भारत में, प्राचीन भारत में हमारी एक तो बंदरगा और एक नाविक शक्ति, मलब जलियान, जिसको कहते हैं, मलब जिसके अंदर युद के लिए आयुद रखे हुए हो, ठीके, एक तो नाविक शक्ति और बंदरगा प्राचिन समय में बहुत सरुत ट्रश्ट उदार हमें मिलते हैं यह सक्तिशाली बेड़े थे हमारे ठीके नाविक्षिक्ति अत्यतिक विक्षिक्ति सिंदु नदी में 6000 वर्ष पूरू चलने वाले जलियानों का उलेक विद्वालों ने किया है सिंदु नदी में 6000 वर्ष पूरू भी जलियान चलते थे एक देश से दूसरे देश की विच में व्याकार करते थे भारतिये जलवर थल दोनों वार्गों से विशु के विवेन देशों में पहुंचे और वहां के निवाशियों को अपने दर्मों संस्क्रति से क्या कराया वा भारत के लोगोंने भारत के प्राचन सब्वेता के विख्षी सौरूप दिएता है देता है निए अगे देखो शिंदु सरस्वति सब्वेता से तात्पर शिंदु नदी और उसके साइग नदियों की तलठियों में या उनकी किनारों पर लोगों ने जहां बहुती बसी ल किनारे पर जिन लोगों नीवन यापन किया किका सिंदु सब्वेता सरसवति सब्वेता सरसवति का वर्तुमार में गगरनाव हैं गगरनाव में लेटी नदी मृतनादी तो इसके किनार पर या इसकी तलटी के पास पसने वाली लोगों की सब्वेताओं को सश्वती सब्वेता केते हैं ठीक है वेदिक सब्वेता वेदिक जब वेदों की रजना हुई महर जी वेद्वियास के द्वारा और चारों वेदों की रजना होने के उपराद उस समय का जो काल था वो वेदिक सब्वेता काल कहला तो में विशु जयानकोस की रूप मे जाता है किसके रूप में जाता है वेदों को विशु जयानकोस की रूप में जाता है सिंदू सर्ष्वति सव्वत्य संत्य किनार्यों पर बसे हैं उनकी जो सब्वेता है उनका जीवन याफन करने का तरीका आए वो के आए अपने आप में एक सर्वत क्रश्ट है, ठीके, रामायनों माबार्थ काल के इपिन आदर्श्टियों निती गरंतों के रूप में परसिद रहे हैं, रामायनों माबार्थ जो गरंत रहे हैं, वो हमारे क्या रहे हैं, निती गरंतों के रूप में मैं तोपुन माले जाते हैं उनकी सिद्दान हमारी जीवन में आज की वरत्मान में भी अपनाई जाते हैं ठीक है आगे देखो हमारा माजन पत्काल हमारा माजन पत्काल गणतंत्रात्मक समयधानी व्यवस्ता का आधर सरा है माजन पत्काल क्या रहा है गणतंत्रात्मक और समयधानी गणतंत्र का मतलब लोगों के द्वारा चुनिवी सरकार के मात्रियन से सासन संचालन करना ऐसी वेवस्ता हो गरतंतरात्मक केते हैं अब बात आजाती है कि राजतंतरात्मक सासन किसे कहते हैं मतब राजतंतरात्मक सासन उसको कहते हैं जिसमें राजा का लड़का या उसका उत्राधिकारी की राजा बने ऐसी वेवस्ता हो क्या कहते हैं राज तन्त्रात्मक क्या प्रियोप करके अपने प्रतिरीदी को कुंती एक अधार्त अपने राजा को चुंती कीए ठीक है रिट्व्स यह बात मार्थ जनंपत्ाल में कए व्यवस्थाति होसा दल कि इसकाल विभिन को धाइज देता है इस काल तक पूर्वी उत्रक्रदेस तता प्सिंवी ब्यार्मी पूर्वी उत्रक्रदेस और बड़ा परिवरतन लाई लाई नहीं होता है उसको उत्करन नहीं होता तो क्या रेल पठरों पे दोड़ पाती ना आगे देखो तदा इससे समाध में इस्ताइज जीवन यापन करने की प्रवर्ती सुद्रण हो गई क्रशी उद्योग क्रशी उद्योग व्यापार मानिते आ और उनको लोगों को बेष्ती थी ऊंसे उनका जीवन यापन होता था लेकिन ripeseевेन नव लेकिन कुछी में नवाचार। उद्योग को में नवाचार। वानिते मैं नवाचार और उन्का कैशा था। 50叔 有 पटीक आन्यों के। जनता के बीच, उनका क्या नहीं रोगा फिर प्रभाव नहीं रहा क्योंकि तक्नीक है ग्यान के माध्यम सरद्ली सीआ जोकि प्र watch आए रह कि पुरात्नी जो विवस्दा धी जंगली जंगली लोगों कि अथाव पूरुट्ः सताप्सरा आगे उत्तरभार्त में किसी एक शक्ति का रिंदनन्न नहीं था छोटे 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 राजियों में उत्र भारत बटा हुआ ताच्वाम कु में बटा हुआ था स्कुर्ण भारत एन्यрос आएक शOTत्र अब ग्रंत अंगुत्र निकाई का उन्सा बहुत ग्रंत जो हैं अंगुत्र निकाई उसमें इस बात की वैक्षब की गई है कि माजन्पतों की संक्या जो की वो कितनी थी छोला थी इसमें दियाओाए बहुत गरंत अंगोतर निकाय के रुशार 16 माजन्पत थे इतने माजन पत्ते 16 तो इसमें को कोन से थे देखो आप इनकी स्वत्मत्र राजदानिया हो करती थी काशी की राजदानि थी उससे में वाराणशी ठीक है इसके बाद पुरू की इंद्रप्रस और अंग की चंपा मगज की राजग्र या गिरीवरज यह भी वरत्मान बियार में वज्जी, विदेख और मितिला, मल की एक कुछावती या कुशिनारा चेदी की है सक्तिवती या शोतिवती थी थीक है वस की है कोशाम भी गोशन की है अजध्या बुद्ध काल में इसके दो भागती उत्री भाग की राजदानी शाकेती और दख्णी भाग की राजदानी स्रावस्ती ठीक है दख्णी भाग की राजदानी क्या थी स्रावस्ती ठीक है बुद्ध काल की गड़ना है स्रावस्ती में सरवादी कुप देश दिये बगवान पुद ने दिये नहीं दिये ठीक है पांचाल उत्री पांचाल की राजदानी आईशत्र पुद दी और दखनी पांचाल की राजदानी क्या दि काम फिले ठीक है मसे माजनपत की बास करते हैं तो मसे जनपत की राजदान पाडेली अवंति की राजदानी उत्री अवंति की राजदानी जो है उजिनेनी उत्री जो इसकी राजदानी है उत्री अवंति की राजदानी उजिनेनी और दक्षिने अवंति की राजदानी है मर्श्मती ठीके गांदार की राजदानी तक्षिला और कंबोज की राजदान में गंटंत्रात्मक साथन पदरależी तो मैंने आपको पुर्में पता personaliser wohता किस परकार की होती है और गंट रादमक या लोग कंत रातम की विवस्ता किस परकार की होती है मि बनता था जनता के तुट्वारा चुना हुआ प्रतिजी राजा नहीं बनता था बात में समझे हैं यहीं मेरी बाद तो ऐसी वेबस्ता को राज तंतरात को सासर वेबस्ता के जते हैं ठीके वह मेरे नाम गिना दिया आपको चटी सदाब दिशा पूरू में अनेक गड़ तंतरुगा अस्तित्तु हुआ जिनमें से प्रमुक्ते कौन कोन से कपिल वस्तु के शाक्य कपिल वस्तु जो थी ठीके वहां कौन सा वंसका सा सकता शाक्य कपिल वस्तु के जो थे राज वंसका था शाक्य वंसका था ठीके आग पढ़ाल के विलीय और कैस कुत के का लाम राम ग्राम के कोलिय से पुसिन नया है मल पावा की भी मल ती थे sì ती ते देस्टी रजा ना डूर्ण। कोल दिली वरिठेस नायं नसने ती मिल विधैय ठीर से दें अब बात करते हैं राजस्तान के संदर्म में अब राजस्तान के संदर्म में हम बात करते हैं कि राजस्तान के प्रमुग जनपत कौन-कौन से थी तुम्हें आपको एक चीद बताना चाहता हूं कि वेदिक सब्वेता के विकास कर्म में वेदिक सब्वेता का विकास हो रहा था उस परबर थी खुंकार थी लड़ाकू थी इनको हम लड़ाकू विवमान भी मान सकते हैं ठीक है ना तो कौन कोन थी मालव शिवी और अर्जुनायन तीन जातियां भाग कर कहां आई उत्री राजस्तान के द्वार से कौन कोन जातियां आई चो अपने सास और सोरे के लिए प्रसिती कौन कोन मालव शिवी और अर्जुनायन कोन कोन थी मालव यह आपको बता देना चाहता हूं मालव ठीक है और शिवी और थी अर्जुनायन अर्जुन अर्जुनायन तेनों जातियां जो है पंजाब सब भाग कर आई पंजाब प्राक्रमन किया युनानी सास को ने ठीक है अब ही आने के बाद यह हैं अपने आप में क्याती लड़ाकू थी सास में निपून थी कौन कौन मालव शिवी और अर्जुनायन ठीक है यह किदर क्यो पंजाब और राजस्तान के सीमा का पर टच करती है आपको पताएं उत्री राजस्तान में पूर्वी भाग में जन्पद ये सासर व्यवस्ता का प्रारूर्व शुत्रपात हुआ अब प्रमुः जन्पद हम देखते हैं तो जंगल रूप से राजस्तान के जन्पद की बात करते हैं जन्गल की कहं पर त Ś展望 UK सब्सक्राद में का पर है कई चांगल प्रदेश als व्याषक्र प्रियद्य व्यूंज ус जैंग नपर व्यूंण के और प्रक्रेश कहा पर है तो वरत्मान की प्रिक्रेक्षि में जांगल प्रदेश बिकालेर जोद्पर के इश्यम में है, ठीक है, आगे देखो, महा भारत काल में जांगल देश कराते थी, क्या के लाते थी प्रदेश, जांगल देश कराते थी, ठीक है, कहीं कहीं इनका नाम कुरू जांगला, कहीं कही अभी लेकूमीन का नाम क्या मिलता है जांगल प्रदेश का नाम कुरू जांगला और माद्रे जांगला भी मिलता है क्या क्या मिलता है एक तो मिलता है क्या क्या मिलता है क्या क्या मिलता है कहीं कहीं अभी लेकूमीन का नाम जांगल प्रदेश का नाम कुरू जांगला पुरू जांगला और माद्रे जांगला माद्रे जांगला भी मिलता है मिलता है नहीं मिलता? ठीक है? आगे देखो इस जनपत की राजदानी आई शत्रपुत्ती बात करें हम जांगल प्रदेश की कौन से प्रदेश की? जांगल प्रदेश की राजस्तान का जो है प्रमुक जन्पद है जांगल तेके अब इसकी राजधानी क्या थी मैं आपको इसकी राजधानी बताना चाहता हूँ राजधानी जांगल प्रदेश की राजधानी तेकि यह अही छत्रपूर अही छत्रपूर थी वरतमान में अही छत्रपूर कहां पर ह नागूरूमग, धियान दे रेयोग के बाते, अयुष्योत्रपुर कहाँ पर हैं वरतमान में, आप बीधियोगे काँ प्रूचिता है कि वरतमान परिपेट्छे में, जांगल परतमान की सव्चह की राज़ता राज़नी किस जगह पर आबस्तित है या इस्तित है, तो आप द ते विकानेट प्रदेश की राजा को जांगल धर्बादसा की उपादी से नवाजा गया था किससे नवाजा गया था इसके राजा को क्या कहते हैं जांगल प्रदेश के राजा को जयांगल धर्बादसा जांगल धर्बादसा याद रखनी योगी बात ही क्या कहते हैं इनको जांगल दर बाजसा किसको जांगल प्रदेश के राजा को किसको जांगल प्रदेश के राजा को याद कर लेना इस इसको क्या कहते थे जांगल दर बाजसा कहते थे ठीके और आगे देखवा विकानेर राजे के राजचिन में जै जांगलदर बास्सा लिखा मिलता है विकानेर राजे के जो क्या है राजचिन है उसमें क्या लिखा मिलता है जांगलदर बास्सा जै जांगलदर बास्सा मिलता है तो आप याद रखने योगिवाद ये है कि आपसे कुछा जा सकता है कि जांगल प्रदेश वरतमान में कौन जिलों में अवस्तित है तो बिकानेर और जोदपुर में जांगल प्रदेश की राजदानी वरतमान में का पर है या कौन सी है अहिर्चत्रपुर और पूजा जा सक कि प्रतमान में अयशत्रपूर काप पर हैं तो नागोर में हैं और जैंगल प्रदेश की राजाभू क्या केते हैं जैंगल ठास के संदर्सा कि जह एक वह क्या है जैंगल्दार बादसा ठीक है वह समय में नहीं है क्या आता है जियपूर के आसपास कहिया मस्य जन्पत के नाम से जाना जाता है इसका विस्ताथ चंबल के पास की पाड़ों से लेकर कहा तक सरस्वती नदी के जांगल छेत्र तक था आधुनिक अलवर और भरत्पुर्ट आधुनिक और क्या बताया इसने आधुनिक अलवर और भरत्पुर राजे का पूर्वी भाग और भरत्पुर राजे का पूर्वी भाग किसके अंदर के जाता है मस्य जंपत के अंदर आता है ठीके आगे देखो और इसकी राजदानी विराट नगर थी इसकी राजदानी राजदानी के बात करते हम मस्य जंपत की राजदानी क्या थी विराट नगर विराट नगर को वर्तमान में वर्तमान में क्या कहते हैं विटाओ बेराट कहते हैं क्या कहते हैं बेराट समझे आरे मिलबाद इसकी राज़दानी क्या थी विराट नगर विराट नगर को वर्तमान में क्या कहते हैं बेराट ठीक है आगे देखो मुरे शासकं बिंदु सार से पहले मस्य जन्पत की इस पर्शनकारी का बाउँ था मोर्यः सासक जो था बिंदुसार का ऑपनाम से करने माला बिंदुसार बहले प्ला्य सशातर 11 सथरों का नाम करने वाला। जो बेंगे तो बीज़ास की पूरी बताइए एक की सासक कौन-खौन था उसके समय कैंश क्या एक वबा था। साली चीज थे श現在 बिंदु साहर से पहले मस्य जनपत की इसपर्ष जानकारी का अबाउ था महाभारत में कहा गया है कि सासग साहज नामक एक राजा ने चेदी तता मस्य दोनों राज्यों पर सासन किया मस्य प्रारम से चेदी राज्य और कालांतर में ये विशाल मगत साम राज्य का क्या बन चुका था अंग बन चुका था तो मस्य जनपत का पूछले कि आदू नहीं किया वर्तमान में कौन सी जिलों में हिस्ति थे तो आप असा बता सकते हो कि अलवर और वर्तपुर का पूरी भाग मस्य जनपत की राजदानी की बारे में पूछते तो विराट नगर विराट नगर अभी कहा है वर्तमान में बेराट में ठीक है एना ये चीज़े ठीक है और कल पढ़ते हैं इसकी बाहाजी